नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit Astrologer. जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ शेयर मार्केट की एस्ट्रोलॉजी में आप जो है gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। इसमें आप मार्केट के लेवल जान सकते हैं कि मार्केट कितना अप कितना डाउन जा सकता है, किस दिन तेज़ी किस दिन मंदी के योग बनेंगे, यह सारी जानकारियाँ आप ग्रह स्थिति के अनुसार जान सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि 18 अगस्त से लेकर के 3 अक्टूबर तक जो है मंगल ग्रह कन्या राशि में रहने वाले हैं और यह मार्केट पर क्या प्रभाव डालने वाले हैं इसके बारे में जो है आपको इस वीडियो में बतलाऊंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए और इसके साथ मार्केट पर इनका क्या प्रभाव रह सकता है। जैसे ही ग्रह उदय होते हैं, अस्त होते हैं, हम हमको जो है इनका विशेष प्रभाव मार्केट पर जो है देखने को मिलता है। तो मंगल ग्रह की यदि हम बात करते हैं तो मंगल ग्रह साहस पराक्रम के कारक होते हैं, वीरता के कारक होते हैं, युद्ध के विशेष देवता हैं और इनकी जो राशियां भी रहती हैं वह मेष और वृश्चिक राशि है और जिसमें कि ये इनकी ये स्वराशियाँ कही हैं और ये भी तेज प्रधान ग्रह कहे जाते हैं, उग्र ग्रह कहे जाते हैं, जो कि स्वभाव से तेज ही होते हैं। अब मंगल जो है 18 जो है अगस्त से तीन बजकर चौदह मिनट से जो है कन्या राशि में प्रवेश करने वाले हैं। तो इनका कन्या राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ सकता है और इसके साथ जो है मार्केट पर क्या असर इनका हो सकता है, देश दुनिया में किस प्रकार का यह प्रभाव छोड़ सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार यदि हम देख रहे हैं तो मंगल जो है कि कन्या राशि, कन्या राशि होती है बुध की और मंगल और बुध एक दूसरे के शत्रु रहते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो कन्या राशि वाले लोग रहेंगे उनको लगभग जो है दो महीने का जो समय है इसमें विशेष सावधानी रखनी पड़ेगी, सौम्यता का उपयोग करना पड़ेगा, क्रोध आदि को त्यागना पड़ेगा ताकि जो है अब कठिन समस्याओं से जो है आपको गुजरना ना पड़े। इसके साथ स्वयं को शांत रखना होगा। ऐसा करने से जो है आपका जो है समय बढ़िया निकलेगा, क्योंकि यदि मंगल ग्रह और बुध ग्रह एक दूसरे के शत्रु रहते हैं तो ऐसी स्थिति में कई बार परेशानियां, चर्म रोग, दंत के रोग इस प्रकार जो है उत्पन्न कर देते हैं, व्याधियां दे देते हैं। तो कन्या राशि वालों के जो लोग हैं इनको विशेष सावधानी रखने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि कन्या राशि पर ही जो है मंगल का गोचर हो रहा है और मंगल ग्रह उग्र ग्रह हैं, परेशान करने वाले ग्रह भी कहे जाते हैं। यदि शुभ फल देते हैं तो व्यक्ति को जो है रंक से राजा भी बना देते हैं और नहीं तो जो है कंगाल भी बना देते हैं। तो ग्रहों का अपना एक स्वभाव, एक प्रभाव रहता है अपनी राशियों के अनुसार, उसके उच्च और स्वराशि और नीच राशि के अनुसार जो अपना फल प्रदान करते हैं। अब हम देखेंगे कि मंगल का मंगल जो ग्रह है मार्केट पे किस प्रकार का प्रभाव कर सकते हैं। तो मंगल ग्रह की यदि हम मार्केट के बारे में जानकारी लेंगे तो मार्केट पर मंगल के प्रभाव से कुछ समय तो हमको विशेष मार्केट में तेज़ी के योग भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जो है लगभग तीन सितंबर के बाद से जो है यहाँ पर आगे के समय में यानी कि तीन अक्टूबर के बीच में कहीं ना कहीं मार्केट में ज़बरदस्त हमको क्रैश देखने को मिल सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हमें बहुत ही संभल कर काम करने की ज़रूरत पड़ेगी और इतनी सूक्ष्म गणना के बाद ही जो है वह तारीख निकलती है कि किस दिन मार्केट क्रैश हो सकता है। तो वह तारीख भी जो है निकालेंगे जब इंटरडे की गणना होती है उस समय। तो जी हाँ दोस्तों, मंगल का प्रभाव ही रहता है और मंगल के प्रभाव से किन किन सेक्टरों पर विशेष प्रभाव मंगल का देखा जा सकता है। मंगल का यदि हम स्वभाव देखते हैं, प्रभाव देखते हैं तो यह सरकारी कार्य तौर सरकारी कार्य इनमें भी जो है विशेष सकारात्मक बदलाव हमको देखने को मिल सकते हैं। सरकार के द्वारा नई नई योजनाएं और नीतियां बनाई जा सकती हैं जो जनता को पसंद आ सकती हैं। इसके साथ मंगल जो कारक होते हैं मैकेनिकल, टेक्निकल, इन सभी क्षेत्रों के मेडिकल, नर्सिंग, इनके क्षेत्रों, इन जो सेक्टर हैं इनमें भी विशेष उन्नति विकास देखने को मिल सकता है। आईटी के जो सेक्टर रहते हैं इनमें विशेष लाभ के योग देखे जा सकते हैं। सॉफ्टवेयर के जो क्षेत्र हैं इनमें विशेष सफलता के योग देखे जा सकते हैं। इसके साथ यदि हम मार्केट के लिए बात करेंगे तो मंगल से संबंधित जो है आपके रासायनिक उर्वरक, इनसे संबंधित सेक्टर इंडस्ट्रीज जो रहेंगी आपकी आईटी और आपकी जो टेक्नोलॉजी से संबंधित जो सेक्टर रहेंगे इनमें और रियल एस्टेट, इन सभी में जो है कुछ अच्छी तेज़ी के योग तो देखने को मिलेंगे, लेकिन एक समय के बाद जो है यहाँ पर ज़बरदस्त गिरावट भी देखने को हमको मिल सकती है। तो मंगल का कुछ अपना ही प्रभाव रहता है जो मार्केट को ज़बरदस्त प्रभावित करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, मंगल का यह स्वभाव प्रभाव मैंने आप लोगों को बतलाया। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार। लेकिन यह बात बतलाना भूल गई कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी जो है हमें ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिलेगी मंगल के इस समय काल में, और gold silver में कहीं ना कहीं जो है उछाल के बाद डाउन की स्थिति भी देखी जा सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, धन्यवाद।